हेलो दोस्तों इस वीडियो में हम term by term integration के उपर एक important question जो है उसे solve करेंगे जो हमारा functions है वो ये given है ठीक है और हमें ये दिखाना है कि ये close interval 0,1 पे term by term integrated है ठीक है तो इसे दिखाने के लिए सबसे पहले जो हमारा functions है उससे लिखना होगा तो आएए देखते हैं given that given that if nx is equal to ये है nx 1-x का पावर n now is x is equal to limit n tends to infinitive function fnx ठीक है is equal to अब fnx के जगा पर हमारा ये है तो उसे put करना होगा तो limit n tends to infinitive और ये हो जाएगा nx और ये 1-x का पावर n अब n के जगा पर हम infinitive put करेंगे तो यहां और यहां यह फूरा term जो है वो 0 के बराबर आ जाएगा it means 0 where x is equal to 0 and 1 जहां x पराबर क्या है 0 है और 1 है तो इसमें एक condition है कि x पराबर या तो ये है नहीं तो ये है लेकिन x जो है अगर ये दोनों के बीज में अगर exist कर रहा हूं तब क्या condition मने रहा हूं तो now for 0 is less than x x is less than 1 it means x between 0 and 1 ठीक है तो s x is equal to हम मिलेगा limit n tends to infinity और यहां पर n x 1 minus x का पावर n is equal to इसे हम solve कर लें तो यह मिलेगा limit n tends to infinity और यह हो जाएगा n x by 1 minus x का पावर minus n ठीक है ना और यहां पर अगर हम infinity put कर रहे हैं तो यह और यह यानि कि यह जो form आया है ना यहां पर infinity by infinitive का form आया है जब भी infinity by infinitive का form आता है तो हम उसे उस time में नहीं solve करते हैं तो यहां पर हो जाएगा limit n tends to infinity के हो जाएगा x और इसे integrate करेंगे तो यह मिलेगा minus 1 minus x का पावर minus 1 और यह हो जाएगा log 1 minus x ठीक है अब इसमें अगर हम n tends to 0 infinitive put करते हैं तो यह जो पूरा term है वो हमें 0 के पराबर मिल दाएगा तो इसलिए therefore s x is equal to 0 कब when 0 is less than equal to x x is less than equal to 1 ठीक है न इसलिए integration of 0 to 1 s x is equal to अब यहां 0 है तो integration of 0 to 1 0 into dx is equal to क्या मिलेगा हमारा 0 ठीक है now now 0 to 1 यहां पर function f n x dx is equal to यह हो जाएगा 0 to 1 यहां के जो हमारा function है वो है n x 1 minus x का power n और dx अब इससे normally हमें integrate नहीं कर सकते तो हमें यहां पर put करना होगा put 1 minus x is equal to z जब भी हम put करते हैं तो उसे dc करना होता है तो minus z is equal to हमें मिलेगा sorry minus dx is equal to हमें मिलेगा dz which imply dx is equal to minus dz अब इसका limit भी change करना होगा तो when when x is equal to 0 then z is equal to 1 और x is equal to 1 then z is equal to 0 ठीक है नहीं कि x 0 था तो z का limit 1 होगा x1 है तो z का limit जो है वो 0 होगा इसलिए यहां पर integration of 0 to 1 यहां पर function fx और dx is equal to limit change 1 0 n into 1 minus z और z का power n minus dz ठीक है यहां से n को common कर लेंगे तो यह होजाएगा n 0 to 1 यह z का power n minus z का power n plus 1 और यहां पर dz ठीक है इसके आगे हमें मिलेगा is equal to यह n का n रहेगा यह 0 to 1 और यह हो जाएगा z n minus z n plus 1 और यहां पर dz ठीक है is equal to n का n रहेगा अब इसको हम अलग-अलग factorize कर रहे हैं तो यहां पर मिलेगा इसको integrate करेंगे तो z 1 plus 1 और यहां पर n plus 1 हो जाएगा minus z n plus 2 और यहां पर हो जाएगा n plus 2 और इसका जो limit है वो है 0 to 1 तो यह n का n रहेगा यहां पर हो n plus 1 minus यह जब हम put करेंगे तो यह मिलेगा n plus 2 ठीक है तो यह n से n 2 हो जाएगा तो h equal to यह हो जाएगा n by n plus 1 into n plus 2 ठीक है इसलिए limit n tends to infinity limit 0 to 1 if n x dx is equal to limit n tends to infinity यह n by 1 plus n और यहां पर n plus 2 ठीक है न n plus 1 भी लिख सकते हैं कोई दिकत नहीं है तो is equal to अब यहां पर हमें limit लगाना है limit लगाने के लिए यह जो है वह n को हमें common करना होगा it means n को हटाना होगा तो यहां हो जाएगा n tends to infinity n को common करेंगे तो यह n का n रहेगा यहां से n को common कर लेते हैं तो यहां से दोनों में से n को common करेंगे तो यह हो जाएगा 1 by 1 plus 1 by n और यहां पर हो जाएगा 1 plus 2 by n ठीक है और इससे यह कर जाएगा single n बचेगा और इसमें जब हम put करेंगे तो यह हमें मिलेगा 0 ठीक है hence hence limit n tends to infinity n tends to infinity limit 0 to 1 if n x dx is equal to 0 ठीक है limit n tends to infinity 0 to 1 if n x dx is equal to 0 to 1 s x dx ठीक है ऐसा क्यों चुकि 0 के बराबर हमने already इसको प्रूब किया था कि limit s x जो है एक मिनट में आपको दिखा रहा हूं यहां पर limit 0 to 1 s x जो है वो है जीरो तो अगर हमारे पास 0 है तो इसके जबब पर हम इसे put कर सकते हैं ठीक है तो यहां पर हमें मिल गया गया कि limit इतना is equal to इतना और term by term integration यहीं कहता है यानि thus this range is integrated integrated term by term in close interval 0,1 ठीक है न एक कोमा भी नहीं होगा वो तो हमारा थिवरों में था यहां पर हो जाएगा 0,1 और इस question का जो जबाब है हो complete हो गया एक और question बनाएंगे जो कि इसी पर based होगा और उससे आपका यह जो वीडियो है वो फुरा का पुरा क्लियर हो जाएगा तो इस वरी में था है फिर मिलते हैं आप ले वीडियो में तब तक के लिए जाहिए